Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel knowledge ज्ञान। फ्रेंड्स, SSC में 15 वर्षों के दौरान सिंधु घाटी की सभ्यता से जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उसे हम देखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम SSC में gk से जुड़ी जितने भी प्रश्न आए हैं 15 वर्षों के दौरान उस सभी का कलेक्शन लाने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हड़प्पा सभ्यता किससे संबंधित है? कांस्य युग। यह कब पूछा गया? सीमा सुरक्षा बल का एग्जाम में पूछा गया 1997 में। गुजरात के किस स्थान पर हड़प्पा की सभ्यता के अवशेष मिले थे? लोथल। भारत में आर्य सर्वप्रथम कहां आकर बसे? सिंधु घाटी। पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहां से प्राप्त हुई थी? हड़प्पा। हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किस द्रव्य का उपयोग किया गया था? टेराकोटा। मुद्राओं के निर्माण में कौन सा द्रव्य उपयोग किया गया? टेराकोटा। सिंधु घाटी के घर किसके बनाए जाते थे? ईंट। हड़प्पा के निवासी कैसे थे? शहरी। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? कृषि कार्य। अपवाह तंत्र का निर्माण सबसे पहले किस सभ्यता के लोगों ने किया था? सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने। ईंटों की कृत्रिम गोदी यानी डॉकयार्ड वाला एकमात्र सिंधु स्थल कौन सा था? लोथल। लोथल नामक स्थान पर किस सभ्यता का जहाजी मालघाट था? सिंधु घाटी। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या है? व्यवस्थित शहरी जीवन। सिंधु घाटी के लोग प्रायः अपने मकान बनाते थे पक्की ईंटों से। सिंधु सभ्यता के शहरों की गलियां कैसी थी? चौड़ी और सीधी। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या थी? नगर सभ्यता। धातु से बने सिक्के सबसे पहले प्रकट हुए कहाँ? हड़प्पा सभ्यता से। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह वाला नगर था कौन सा? लोथल। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस देवता की पूजा करते थे? पशुपति। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? अज्ञात चित्राक्षर लिपि। विशाल स्नानागार स्थित था कहाँ? मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी की खुदाई से प्राप्त वस्तुएं हैं क्या? नृत्य करती लड़की की आकृति।
अब विशेष तथ्य सिंधु घाटी के सभ्यता के से जुड़े हुए तथ्य पढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता का काल जो था पूर्व हड़प्पा काल 3500 से 2600 ईसा पूर्व, परिपक्व हड़प्पा 2600 से 1900 ईसा पूर्व और उत्तर हड़प्पा 1900 से 1300 ईसा पूर्व, यानी पूरा सिंधु सभ्यता जो है 3500 से 1300 ईसा पूर्व के बीच में था। सिंधु सभ्यता का आकार त्रिभुजाकार था। सिंधु सभ्यता का कुल क्षेत्र 12,99,600 वर्ग किलोमीटर था। हड़प्पा सभ्यता की अफगानिस्तान में दो बस्तियां मुंडीगाक तथा सोरतुगई प्राप्त होती है। रेडियो कार्बन C14 के अनुसार इस सभ्यता का काल 2350 से 1750 ईसा पूर्व सर्वमान्य तिथि मानी गई, यानी 2350 से 1750 ईसा पूर्व। यह हड़प्पा कहाँ है? यह स्थल पाकिस्तान के पंजाब क्षेत्र के मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित था। भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के निर्देश पर 1921 में दयाराम साहनी ने इस पुरा स्थल की खोज की। यह सिंधु सभ्यता का दूसरा सबसे बड़ा स्थल है। यहाँ से श्रमिक आवास मिला है। यहाँ से स्वास्तिक चिन्ह की प्राप्ति हुई, यानी हड़प्पा के बारे में बताया जा रहा है। मिट्टी का मूसा तथा अन्नागार भी प्राप्त हुआ है। कहाँ? हड़प्पा में। अब मोहनजोदड़ो पर पढ़ते हैं। मोहनजोदड़ो में क्या क्या हुआ है। मोहनजोदड़ो का सिंधी भाषा में तात्पर्य है मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो की खुदाई 1922 ईस्वी में रखाल दास बनर्जी ने कराई थी। पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। कौन? मोहनजोदड़ो। यहाँ से कौन सी नदी के तट पर है? सिंधु नदी के तट पर। यहाँ से एक मुहर मिली है जिसमें एक त्रिमुखी पुरुष को योग के पद्मासन मुद्रा में बैठा हुआ दिखाया गया है। इसे शिव का प्राचीन रूप माना गया है। यहाँ से विशाल स्नानागार का प्रमाण मिला है। इस स्नानागार के निर्माण में 3 प्रकार के ईंटों का उपयोग हुआ है। मोहनजोदड़ो से विशाल स्नानागार के प्रमाण प्राप्त हुए हैं, जो मोहनजोदड़ो के सभी भवनों में बड़ा है। यहीं से सीप का पैमाना मिला हुआ है, पैमाना मिला है। सूती वस्त्र के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। अब पढ़ते हैं कालीबंगा के बारे में। कालीबंगा का तात्पर्य है काले रंग की चूड़ियां। अवस्थिति राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। कालीबंगा कहाँ है? राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। यहाँ घर कच्ची ईंटों के बने थे। चन्हुदड़ो में सैंधव संस्कृति के बाद झोकर संस्कृति तथा झांगर संस्कृति विकसित हुई। यहाँ से वक्राकार ईंटें मिली हैं। यहाँ से प्राप्त कांस्य की बैलगाड़ी व इक्का गाड़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ मिली एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते कुत्ते के पैरों के निशान का साक्ष्य मिला है। अब पढ़ते हैं रंगपुर के बारे में।
रंगपुर गुजरात के मादर नदी के तट पर स्थित है। यह कहाँ स्थित है? मादर नदी कहाँ? गुजरात में। रंगपुर व लोथल से धान की भूसी का साक्ष्य मिला है। रंगपुर और लोथल से किसका साक्ष्य मिला है? धान की भूसी। रंगपुर और लोथल ये दोनों गुजरात में है। यहाँ से कच्ची ईंटों का दुर्ग मिला है। क्या मिला है? कच्ची ईंटों का दुर्ग। दुर्ग जो बनाया हुआ है वो कच्ची ईंटों से संबंधित है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव की मुहर विशेष रूप से प्रसिद्ध है। पशुपति शिव की मुहर प्राप्त हुई है कहां से? मोहनजोदड़ो से। सैंधव सभ्यता में नारी मृण मूर्तियां ज्यादा पाई गई हैं। मृण मूर्तियां जो पाई गई वह नारी की बहुत ज्यादा बहुतायत में मिली है। सैंधव वासियों के बर्तन मुख्यतः लाल या गुलाबी रंग के हैं। सिंधु सभ्यता में संभवतः दास प्रथा का भी प्रचलन था। सैंधववासी कपास के प्रथम प्रयोक्ता थे। कपास के सब प्रथम प्रयोक्ता कौन थे? सैंधववासी। सैंधववासी पांसे का खेल व नृत्य द्वारा अपना मनोरंजन करते थे। सैंधव सभ्यता के लोगों को लोहे का ज्ञान नहीं था। सैंधव सभ्यता वैदिक आर्यों से पहले की तथा संभवतः आर्यों से भिन्न सभ्यता थी। यद्यपि सैंधववासी घोड़े से अपरिचित थे, तथापि सुरकोटड़ा से घोड़े की हड्डियों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सैंधववासी लिंग व मूर्ति पूजक थे, जबकि आर्य प्रकृति पूजक। मोहनजोदड़ो के अधिकांश निवासी भूमध्य सागरीय प्रजाति के माने जाते हैं। सैंधव सभ्यता के पतन का कारण अभी तक पर्याप्त साक्ष्य के अभाव में निश्चित नहीं किया जा सका है। विविध विद्वानों ने सैंधव सभ्यता के पतन का कारण निम्न बताया है। व्हीलर ने क्या बताया? व्हीलर ने आर्यों का आक्रमण बताया। चाइल्ड व पिगट ने क्या बताया? ब्रह्म आक्रमण। आरएल स्टाइन व घोष ने जलवायु परिवर्तन तथा लैम्बिक ने अस्थिर नदी तंत्र बताया है। अब पढ़ते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर और तथ्य सिंधु सभ्यता के से संबंधित। सिंधु सभ्यता के महान स्नानागार कहां से प्राप्त हुए हैं बताइए? मोहनजोदड़ो, ये बताया गया अभी। हड़प्पा संस्कृति में प्रकाश डालता है क्या? पुरातात्विक खुदाई। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? जौ। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था कौन सा? लोथल। कहाँ है ये? गुजरात में। सिंधु सभ्यता किस काल में पड़ता है? आदि ऐतिहासिक। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे किसमें? मातृशक्ति में। सिंधु घाटी के निवासियों की सभ्यता को जानने का मूल स्रोत है क्या? नगरों के अवशेष। मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे कौन? Sir John Marshall. किस प्रमुख पशु का अंकन हड़प्पा सभ्यता संस्कृति की मोहरों पर नहीं मिलता है? घोड़ा। जूते हुए खेत की खोज की गई थी कालीबंगा में। सुमेल कालीबंगन। सुमेल, अब मिलाइए, लोथल में क्या हुआ था? गोदी बाड़ा। कालीबंगा में जुता हुआ खेत, धोलावीरा में पक्की मिट्टी की बनी हल्की प्रतिकृति, बनवाली में हड़प्पन लिपि के बड़े आकार के 10 चिन्हों वाला शिलालेख। किस एक पशु का हड़प्पा संस्कृति के मोहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण नहीं है? बताइए तो गाय। कलाकृति में निरूपण नहीं, गाय। हड़प्पा की उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है मोहनजोदड़ो में। अभी नहीं। हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी 1922 ईस्वी में। सिंधु सभ्यता का बिना दुर्ग का एकमात्र नगर कौन सा था? चन्हुदड़ो। बिना दुर्ग का एकमात्र नगर कौन सा था? चन्हुदड़ो। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ है? लाल। नेक्स्ट वीडियो में वैदिक सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे। Thank you friends. अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पूरा gk SSC में जितने gk पढ़े जाते हैं, जितने gk आते हैं, सारे gk पर यह वीडियो बनाया जाएगा और आपके लिए जो बहुत ही काम का।